हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप सभी लोग तो आज मैं आपके साथ मार्केट स्टाइल बहुत ही क्रिस्पी चटपटी पापड़ी चाट की रेसिपी शियर करूँगी जिसे बनाना बहुत ही ज्यादा आसान है बच्चे हों बड़े हों या फूर बुजर्ग हों सभी को न ये रेसिपी बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है और बाजार में सभी से मांग बांग कर चटकारे लेकर खाते हैं तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं आज की इस चटपटी सी क्रिस्पी सी चांट की रेसिपी को तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़े साहज का बरतन ले लिया है और उसमें न मैंने चलनी रख लिया है अब इसमें हम डालेंगे एक कप भर के मैदा आप चाहें तो यहाँ पे आदा मैदा और आदा आटा भी ले सकते हैं और अब उसके बाद हम डालेंगे यहां पे एक चम्मच भर के अज़वायन, तो अज़वायन को ना हातों से क्रश करके डालें, और साथ में ही डालेंगे यहां पे हम स्वाद के अनुसार नमक, और दो चम्मच भर के cooking oil, तो पापड़ी बनाने के लिए यहां पे हमें बहुत जादा ओयल डालने की जरुवत नहीं है एक चमच डाल दीजिए या फिर दो चमच उसके बाद सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर ले और मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसे आप गूत के तयार कर ले तो इसका जो आपको डो लगाना है वो बहुत ज़ादा मुलायम नहीं लगाना है आपको इसका डो जो है थोड़ा सा हार्ड लगाना है अगर आप इसका डो जो है वो थोड़ा सा लूज लगाएंगे न तो जब आप पापरी बना कर तयार करेंगे तो वो थोड़ी धिरबाद न सौफ्ट हो जाएंगी बाजार जैसी एकदम क्रिस्पी करारी नहीं बनेगी तो इसका डो जो आपको थोड़ा सा हार्ड लगा के रखना है और कम से कम से 5-10 मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट पे छोड़ दें तो आप यहाँ पे वीडियो में देख सकते हैं कि मैंने बहुत थोड़े पानी का यूज क्या है और बहुत अच्छे से आटा मैंने गूथ लिया है बस अब इसे हम रेस्ट पे छोड़ देंगे 5-10 मिनट के लिए इतने में हमारी मैदा जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी तो यहाँ पे ना 5-10 मिनट कंप्लीट हो गए थे उसके बाद हम दुबारा से इसे पंच कर लेंगे 3-4 बार उसके बाद हम पूरा आटा लेंगे और उसमें से दो बड़ी बड़ी लोई बनाके तयार कर लेंगे तो यहाँ पे आप कितने आटे की पापरी बना रहे हैं उसके हिसाब से आप बड़ी बड़ी लोई बनाके तयार कर लिजे और उसके बाद इस तरह से बड़ी रूटी की तरह बेल के तयार कर लीजे वैसे ना पापरी बनाना बहुत ही इजी है बट कभी-कभी जब हम घर पे बनाते हैं तो वो अच्छे से क्रिस्पी नहीं होती है जैसे कि हम मार्किट वगरा में खाते हैं वैसी तो उसे बनाने के लिए आपको बस थोड़ इसी बातों का ध्यान रखना है और उसके बाद आपकी पापरी चांट भी बिल्कुल बाजार जैसी क्रिस्पी करारी बनेगी तो एक तो आप उसमें ना कुकिंग ओयल कम डालें और थोड़ असा आटा जो है वो सक्त रखें फ्राइ करते समय ना ये फूले ना और उसके बाद मैंने एक इस तरह का कुकी कटर ले लिया है और उसकी हेल्प से हम इने कट कर लेंगे तो अगर आपके पास यहाँ पे कुकी कटर ना हो इस साइज की कोई छोटी सी कटोरी या फिर छोटी सी गिलासी हो ना तो आप उसका भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं तो इस तरह ना मिंटों में धेर सारी हमारी पापड़ी बनके तयार हो जाती है और अगर आप वैसे बनाएंगे जिसे एक-एक लोई हमने बनाई और बेली तो उसमें बहुत सारा टाइम चला जाता है बहुत देर में बन के तयार होती हैं तो इसी तरह मैंने दोनों लोई की पापडी जो है वो बना के रख ली है और इधर मैंने गैस पे कुकिंग ओयल भी चड़ा दिया है और ओयल बहुत अच्छा तेज गर्म हो गया है अब उसके बाद हम इन्हें फ्राइ कर लेंगे तो फ्राइ करने के लिए गैस की फ्लेम आप स्टार्टिंग में थोड़ी देर के लिए हाई रखें और उसके बाद आप इसकी फ्लेम को मीडियम से लो कर दे क्योंकि मीडियम से लो पे जब हम इसे अच्छे से फ्राइ करेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगी और अगर आपने इसे high flame पे fry किया तो अच्छे से crisp भी नहीं होंगी, soft बढ़ जाएंगी तो देखा दोस्तों आपने इसे बनाना कितना ज़्यादा आसान है मिंटों में आप इसे बना के तयार कर सकते हैं और महीने भर के लिए आप इसे store भी कर सकते हैं यह बिल्कुल भी खराब नहीं होती हैं आप डबे बें भरके इन्हें महीनों महीनों store करें और जब कभी आपका चांट खाने का मन हो तो फटा फट से आप पापरी निकाल लिए और उनकी चांट बना के enjoy कीजिए तो फ्रेंड्स अगर आपको आज के पापरी चांट की रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्रीज नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है उसे जरूर प्रेस करें तो देखें इन्हें मैंने डालने के बाद अच्छे से सेक लिया है नीचे की साइड और जब इन पे बहुत अच्छा सा कलर आजाएगा तब आप इने पलड़ दें और दोनों साइड बहुत अच्छा कलर आने तक बहुत अच्छे से क्रिस्प होने तक आप इने फ्राइ कर लें और वैसे भी अब कुछी दिनों में न होली का त्युहार भी आने वाला है तो होली पे हम सभी कूप सारे पकवान बनाते हैं मठरी, गुजिया, शक्करपारे, टिककी, चांट पढ़ा के बनाते ही रहते हैं तो आप इस तरह ये बना के रख लीजिये और इसे होली पे एंज्वाई कीजिये तो इस होली आप ये रेसिपी जरूर ट्राइ करें और ट्राइ करने के बाद अपने फीडबेक मेरे साथ जरूर शेयर करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बैच जो है हमारा फ्राइ हो गया है उसे मैंने निकाल लिया है अब बस इसी तरह बाकी बची हुई पापड़ी को भी मैं फ्राइ कर लोगी और उन्हें भी मैं निकाल लोगी तो एक बार में आप धेश सारी पापड़ी बना के रख लीजिए और उसके बाद जब भी आप दही बड़े बनाएं या फिर टिक्की बनाएं सभी में इनका यूज़ कर सकते हैं क्योंकि टिक्की और दही बड़े में पापड़ी चांट उपर से बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है और जब भी हम बाहर जाके टिक्की और दही बड़े खाते हैं तो बहां पे भी उपर से पापड़ी उसमें डालके जरूर दी जाती है जिससे की थोड़ असा क्रिस्पी पन उसमें बना रहे तो देखें यहाँ पे सारी पापड़ी मैंने बना के रख ली है और लुक बाइज आप देख सकते हैं कितनी जादा बढ़िया बनी है एक भी नहीं फूली है और बहुत जादा क्रिस्पी करारी बनी है जैसे की हम मार्केट से लेकर आते हैं सेम बैसी तो चलिए अब जटपड़ से अपनी चार्ट भी तयार कर लीते हैं वैसे आप लोगों में से पापड़ी चार्ट किस-किस की फेबरिट है मुझे कमेंड करके जरू बताएगा वैसे मुझे लगता नहीं है कि कोई ये कहेगा कि मुझे पापड़ी चार्ट नहीं पसंद है क्योंकि बच्चे हों, बड़े हों या फिर हों बुजुर्ग सभी को इस तरह की चार्ट बहुत पसंद आती है क्योंकि टेस्टी ही इतनी बनती है, बार-बार खाने का इन्हें मन करता है तो देखिए, यहाँ पे ना सारी प्लेट में मैंने धेल सारी पापड़ी लगा ली है और उसके बाद हम उपर से इस पे डालेंगे चटनी तो चलिए देख लिते हैं, अब इसके उपर हम कौन-कौन सी चटनी एड़ करने वाले है तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कटोरी में दही और अब साथ में ही ले लेंगे यहाँ पे हरे धनिये की खूबती की चटपटी सी चटनी साथ में ही है गुड़ और इमली की सौट और साथ में ही लेंगे हम यहाँ पे एक टमाटर जिसे बिल्कुल फाइन फाइन चौप कर लिया है साथ में ही एक उबला हुआ आलू है और एक लिया है मैंने प्याज उसे भी बिल्कुल फाइन चौप कर लिया है साथ में ही लिया है मैंने सेब भूजिया तो चलिए अब चाट बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले इस पे डालेंगे दही और दही डालने के बाद अब हम डालेंगे हरे धनी की चटनी तो यहाँ पे आप इसमें चटनी कैसी खाते हैं कम या जादा है वो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं और लास्ट में अब डालेंगे इसमें हम गुड़ और इमली की सौंट तो मैंने कई बार आपके साथ गुड़ और इमली की सौंट की रेसिपी शेर की है इस वीडियो में भी मैं आपको उसका लिंक दे दूंगी चाहें तो आप उसे एक बार चैक आउट कर सकते हैं क्योंकि उसे बनाना भी बहुत आसान होता है अब साथ में ही डाल देंगे यहाँ पे बारी कटा हुआ प्यास बारी कटे हुए टमाटर साथ में ही उबले हुए आलू और उपर से डाल देंगे हम सेव भुजिया क्योंकि सेव भुजिया से ना इसका फ्लेबर बहुत ज़्यादा बढ़ी आता है तो बस अब लास्ट में यहाँ पे थोड़ी थोड़ी चीजें और एड़ कर देंगे एक बार दही चटनी और धनिये की चटनी और वैसे ना अगर आपके पास बीट रूट बगएरा हो या फिर आपके पास अनार के दाने हो तो आप इसमें वो भी एड़ कर सकते हैं तो यहाँ पे वैरियेशन आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं जैसे भी आपको अच्छी लगे में तो यह होता है कि हमारी पापड़ी जो है वो कैसी बनी है क्रिस्पी करारी एक्दम होनी चाहिए और अब इसके बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले भी एड़ करेंगे जैसे की सफेद नमक, काला नमक, लाल मिर्ची पाउडर, भुना हुआ जीरा और साथ में ही थोड़ा सा चाट मसाला क्योंकि इन सभी के बिना जो है इसका फ्लेबर पिलकुल अधूरा है तो देखे फ्रेंड्स यहां पे हमारी बहुत ही टेस्टी, अमेजिंग सी, चटपटी सी चाट जो है बनके बिलकुल तयार है तो इसे देखकर आप लोगों के मुँ में भी आ गया ना पानी क्योंकि आप सोच ही सकते हैं लोकवाइस कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है तो खाने में कितनी ज़्यादा डेलिशस होगी तो चलिए दोस्तों मैं तो इसे करती हूँ और जब तक आप चैनल को कर दीजी सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक और शियर तो मैं मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई एंड एक केर